दूसरों के बेटों को ये कहना के आईए हम ये करेंगे हम ये गैर करोनी काम करेंगे आप हमारा सादीजी बहुत आसान है आमादवी पार्टी एक कट्टर देशवक्त और इमांदार पार्टी है ऐसी ताकत जो देश के खिलाफ पंजाब में पन प्रयो उसको हम बक्षेंगे नहीं पिशले दिनों कुछ तत्व ऐसे थे जो विदेशी ताकतों के हाथ चड़कर पंजाब में महौल खराब करने की बातें कर रहे थे नफर्तवरी स्पीच दे रहे थे कुछ ऐसे कनून के खिलाब बोल रहे थे तो उन पर कारवाई की गई है और उस कारवाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए है और उनको सक्स सक्स अजादी जाएगी जो लोग बुरी कमपनी में बुरी संगत में फसके पंजाब का कुछ बुरा सोचने का सपना भी ले रहे होंगे वो भी गलत है मैं उनको कहना चाहता हूं कि सपना भी लेना पंजाब में पंजाब की शान्ती को तोड़ने का यह आपकी गलत फैमी होगी दोस्तो जब भी पंजाब का ख्याल मन में आता है तो लहराती फसलें नाचते जूमते लोग शूरबीरों योदाओं की गुर्बानी की कथाएं और गुर्बानी सरवत का भला मांगने वाली गुरुओं की गुर्बानी मन में आती है और पंजाब ने हमेशा देश को लीड किया है पंजाब ने किसी भी संकट के मौके देश को नेतरत दिया है जाए वो आजादी का अंदोलन हो, जाए आजादी के बाद हरे इंकलाब के रूप में, ग्रीन रेवलूशन के रूप में, अन्ने के मामले में, अनाज के मामले में देश को अतन निरवर करने का एक टास्क हो, तो पंजाब ने हमेशा लीड किया है और पंजाब के लोग हसने खेलने के लिए खुले दिल के लिए और दूसरों की मदद करने के लिए जाने जाते हैं लेकिन अगर पंजाब के लोगों के आपसी भाईचारे पंजाब के लोगों की अमन शान्ती और पंजाब के लोगों की आपस में प्यार पर कोई बुरी नज़र डाले तो पंजाबी किसी भी हालत में ये बरदाश्ट नहीं करते इतिहास गवा है जिसने भी पंजाब के शोशल भाईचारक सांज को जिसने भी पंजाब की आमन शान्ती को तोड़नी की रत्ती भर भी कोशिश की तो पंजाबियों ने उसका मूँ तोड़मा जवाब दिया आज मैं आपके सामने बैठा हूँ पिछले दिनों कुछ तत्व ऐसे थे जो विदेशी ताक्तों के हाथ चड़कर पंजाब में महौल खराब करने की बातें कर रहे थे नफर्तवरी स्पीच दे रहे थे कुछ ऐसे कनून के खिलाब बोल रहे थे तो उन पर कारवाई की गई है और उस कारवाई के दुरान वो सब लोग पकड़े गए हैं और उनको सक्स सक्स अजादी जाएगी क्योंकि आमादवी पार्टी एक कट्टर देशवक्त और इमानधार पार्टी है पंजाब का अमन चैन और देश की तरक्की हमारी प्राथमिकता है और कोई भी ऐसी ताकत जो देश के खिलाफ पंजाब में पनप्रयो उसको हम बक्षेंगे नहीं क्योंकि लोगों ने बारी पहुमद देकर हम भुत बड़ी जिम्मेदारी दी है दूसरों के बेटों को ये कहना कराईए हम ये करेंगे हम ये गयर करूनी काम करेंगे आप हमारा साथी जी बहुत असान है मुझे बहुत लोगों के फोन आए, बहुत पेरेंट्स के फोन आए, माता पिता के फोन आए कि जी आपने बहुत अच्छा किया पंजाम में अमन और शांती रहनी चाहिए इस मामले में हम आपका साथ देंगे क्योंकि हमें डर था कि शायद हमारे बच्चे वो गलत बुरी संगत में न पढ़ जाएं जबके सरकार वो आई है जो बच्चों को पढ़ाने की, स्कूल ओफ एमिनेंस की, बच्चों को तरक्की और रोजगार दलवाने की बाते कर रही है तो हमारे लिए प्रात्मिक्ता किताबे हैं, हमारे लिए प्रात्मिक्ता लैपटॉप और कंप्यूटर है, हमारे लिए प्रात्मिक्ता कोई गयर समाजिक हथ्यार नहीं है तो मैं तीन क्रोड पंजाबियों का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इस सप्रेशन के दुरान बहुत साथ दिया पंजाब में कहीं से भी कोई अप्रिय घटना जा कोई पत्थर जा कंकर चलने की भी घटना की रिपोर्ट नहीं आई इससे मेरा भी होसला बढ़ा है कि लोग जो है वो शांती चाहते हैं लोग तरक्की चाहते हैं और हमारी सरकार जो है नफरत की राजनिती नहीं करते हैं हम तो तरक्की की राजनिती करते हैं हम सकूलों की बात करते हैं अस्पतालों की बात करते हैं बिजली की बात करते हैं इं 100% secular party है हम लोग किसी धर्म के नाम पर जाती के नाम पर जा नफरत के नाम पर कभी भी राजनिती नहीं करते और पंजाब की शांती और पंजाब की अमन के लिए हम सक्त सक्त कारवई करेंगे जो लोग बुरी कंपनी में बुरी संगत में फसके पंजाब का कुछ बुरा सोचने का सपना भी ले रहे होंगे वो भी गलत है मैं उनको कहना चाहता हूँ कि सपना भी लेना पंजाब में पंजाब की शांती को तोड़ने का यह आपकी गलत फहिमी होगी तो मैं एक वार फिर पूरी दुनिया में रहते पंजाबियों को भी आशवाषन दिलवाता हूँ कि मेरा खून का कत्रा कत्रा मेरे दिल के एक धड़कन मेरे एक बनाएंगे और पंजाब से लीड देश लेता था और लेता रहेगा आज भी हमारे हजारों जवान जो हैं वो देश की इजादी को कैम रखने के लिए सरहदों पर अपना सीना तान के खड़े हैं इस बात का हमें कर गए तो पंजाब की शांती को पंजाब के पीस को पंजाब की हर्मनी को अगर कोई टच भी करेगा अगर कोई बगारनी की सोचेगा भी तो सक्त से सक्त कारवाई होगी यह हमारा वादा है और इसी लिए आपने हमें जुम्यदारी दिया है उस जुम्यदारी के अधार पर ही मैं कह रहा हूँ कि पंजाब के लोग बिलकुल निश्चनत रहें पंजाब सेफ हाथों में है आमादी पार्टी की सरकार जो है वो आपकी सुरक्षा का दायत उठाएगी और आपके बच्चों को पढ़ाएगी बज़र्गों को अच्छा इलाज देंगे और तरक्की के नए-नए जो है मौके वो पंजाब में पैदा होंगे झाल